हलो दोस्तों मैं नाम है सिदार सिना और यह जब वीडियो है आपका पास जैबी एक्जाम इन 30 देज इस दिम के अंदर अंदर हम लोग जैबी एक्जाम पास कर जाएं ठीक है उसको पर एक वीडियो है देखिए एक्जाम नजदेक आ रहा है और पढ़ना तो पढ़ेगा यह बिना पढ़े कुछ होगा नहीं अभी जो एक क्रोना वाइरस का चक्कर फैला हुआ है उसकी वजह से अब आपको जो ऑफिस जाना होता है एक दिन अल्टरेंट करके जाते हैं नॉर्मली की बात कर रहा हूं एक्सेप्शन हर जगा है को जो नहीं कि यह कानून है कि आपको आपको जाना है कहीं कहीं ब्रांच है तो नहीं जाना होता है और हजो में जेटो में आरो में कौर्टिट ऑफिस में भी जाना पर whereby बहुत सा लोगों से बेनिफिप κι vendors होगा जो यूज कर रहे होंग एक एक दिन का प्लस यहां पर जल्दी जलूर आ रहे हैं कि बैंकिंग आवर आपको दो घंटा उलड़ी कम हो गया दस से दो है पर दस से चाल होता है अब आपके पास एक्चुली बोलने के लिए 30 दिन है ठीक है पर समय ज़्यादा है समय ज़्यादा है हकिकतर में 30 दिन बुलने के लिए 60 दिन हो गया हो यतना समय के ऐї 30 दिन में समय विल रहा था यह दो समय करिए दूसरी बात है कि हमें एक्जाम को इस तरीके से पढ़ना है कि हमें पास हो जाए ठीक है बुख पढ़ने के लाएं कि भी समय नहीं कि खोले और पढ़ें वो भी नहीं संबवे और आज करेंगे जो ट्रेंड है बहुत सारे questions outside syllabus से पूछ रहा है यह भी आप देखे होंगे जो एक्जाम last time दिये होंगे ठीक है जो repeater होंगे वो अच्छे से जान रहे होंगे कैसा questions आयता लासता है और जो fresher होंगे जो पहली बार दे रहे हैं वो भी ध्यान से सुने और समझे जो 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 एक्जाम को जो पॉर्षन है उसमें ऐसा समझे कि 60% to 70% आपको content जो है बुक से पढ़ना पढ़ता है ठीक है और 30% to 40% जो content होता है वो outside होता है outside का मतलब है जो की बाहर से पूछा जा रहा है यानि outside बुक के बाहर है outside बुक अप्लिक लिए जी और इस वजह से टफ जाता है normally ये वारा portion तो हो जाता है और ये वारा portion नहीं हो पाता है इसकी वजह से लोग fill कर जाते हैं ठीक है और अगर आप देखेंगे भी J.A.W. जो लोग exam दे रहे हैं बहुत कमी लोग होते हैं जो all three papers को pass कर पाते हैं ये भी समझेगे जरूरी है all three papers को pass कर पाते हैं आपको उसी हिसाब से उसी तरीके से पढ़ना है ठीक है अब एक सावाल है कि मेरे पास समय कम मिलता है मैं कैसे क्या करूँ चलो पहलो तो बहाना ठीक था कि समय कम मिलता है आप तो समय जादा मिलता होगा ठीक है चलो वह भी माल लेते हैं समय नहीं मिलता है तो क्या आप हड़ दिन एक एक घंटा नहीं अब आपको हर दिन दो घंटा देना होगा दो घंटा अगर आप देते हैं for 30 days इसका मतलब यह हो गया कि पास पक़ा हो गया तेकि दो घंटा अगर आप देते हैं 30 दिन के लिए तो पास पक़ा कर जाएंगे वात को दिलान से समझेगा कि कि हमारा गोल हमारा ड्रीम हमारा मिशन क्या है कि हमें 65% मार्स लाना है हम 50% मार्स पर सोचेंगे ही नहीं क्यों अगर हमारा ड्रीम ही छोटा रखेंगे हैं नमबर भी छोटा ही आ जागा 50% परसेंट ओट सोच रहे है और उसमें एक पर्सेंट भी मार्क्स कम हो गया क्या होगा उसमें एक परसेंट भी मार्क्स कम लाते हैं हो जाता है 64% marks और आप कहलाएंगे first class pass दोनों में बहुत अंतर हो जाता है first class pass और काँ फेल हो रहे हैं हमारा goal और हमारा mission यह है अब इसको complete कैसे हो मतलब इसको पूरा कैसे क्या जाता है तो हमारा 65% डाना है तो आपको कुछ steps जो है वो follow करना होगा जो में लिख रहा हूँ क्या है step one watch video carefully दिहान से देखेगा video ठीक है step two आपको notes जो है हर वीडियो के नीचे notes है उसको download कर लेजे हर वीडियो जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ ना हर वीडियो के नीचे notes बनाती है या तो आप notes लिख लो या notes download कर लो जो अच्छा लेगा आप कर सकते हैं क्योंकि आप समय बहुत थे आपके पास step three do a regular revision regular revision करना बहुत जरूरी है ठीक है आप कम पढ़िये तो भी चलेगा पर जो पढ़िये accurate पढ़िये ठीक है अब जैसे में आपको एक्जामपल ही बता रहा हूं एक मेरा स्टुडेंट था एक्जाम से मात्र दस-पंद दिन पहले जोइन किया था और सारे पर वो पास कर गया और मैं इसको से रिवाइस करता था हर दो दिन तिन दिन के इंटरवल पर समझने बाद मैं क्या बोल रहा हूं तो रिवीजन की वजह से जब मैं एक्जाम में गया तो मुझे सारे चीज़ आदत है जो पढ़ के गया तो उसमें से कोई चीच छूटा नहीं मेरा तो ये सब्सक्ति पर से चीच यादाद केला आप कम पढ़िये जो पढ़िये सही पढ़िये और एकुलेट कर ये स्टेफ फौर अश्टेफ फौर ये है कि आपको कुश्चन बैंक करना होगा जितना भी कुश्चन बैंक है स्टेफ वाइव है मॉक टेस्ट यह भी आपको करना जरूरी है इतना करिएगा तो पक्का पास कर जाएगा पास तो एन से कर जाएगा यह सब करिएगा तो आद बोनस हो जाएगा नमर बढ़ जाएगा एक चीज़ और याद रखेगा ठीक है? एक चीज़ हमें से याद रखेगा कोई शॉटकट नहीं होता सक्सेस के लिए कोई शॉटकट नहीं होता किसी एक कर रिजल्ट आजागा तो इसका मतलब नहीं कि सारों कर रिजल्ट आजागा ठीक है? तो नो शॉटकट फोर सक्सेस आपको पढ़ना तो पूड़ा ही पढ़ेगा स्टड़ी आपको फुल करना पढ़ेगा ठीक है? स्टड़ी को मज़दार बना सकते हैं इंट्रेस्टिंग बना सकते हैं ठीक है? स्टड़ी को मज़दार इंट्रेस्टिंग बना सकते हैं पर पढ़ना सार अपड़ाँगा, कोई छुटेगा नहीं, आप कोई गोली नहीं मार सकते हैं, ज्याद दुटीए रखाएंगा पिसली बात क्या हो जाएगा कि आपको प्रोसिजर के थूपढ़ना है अगर आप procedure के थुरू काम करते हैं या procedure study करते हैं जैसे मैंने आपको बताए वीडियो सुना, notes download किया या notes हाथ से बनाया जो बच्चे अपने हाथ से notes बनाते हैं सुनिये का बाग जो बच्चे अपने हाथ से notes बनाते हैं कोई फेल नहीं करता फिर वही करता है जो shortcut मान लगता है जैसे मैंने आपको बता है समय नहीं है वीडियो सुना, notes download कर लिया उसकी result की probability कम होते जाती है जतना आप shortcut मारेंगे उतना result कम होगा जतना procedure से पढ़ेंगे, notes बनाएंगे, revision करेंगे, doubt आएगा तो पूछेंगे जिसको प्रोसेजर बोलते है वो उतना hyper होता है, उतना high chance होता है फास करने का चली यह सारी बात तो समझ गया अब जो हमारा program है जिसका नाम है face to face video course इसका नाम है face to face video course इसमें हम आपको क्या कर दे रहे हैं वो समझेगा तो इसमें आपको video lecture courses रहता है दूसरा हो जाएगा accounting का numerical का video होता है तूसरा हो जाएगा legal का situational analysis का video होता है चोथा हो जाएगा आपको तीरा हज्जार पांसो सेट का कुश्चन बैंक है पांचवा हो जाएगा थर्टी मौक टेस्ट चोथा हो जाएगा नोट्स रहेंगे यह तो प्यूट्प में और यह भी नोट्स जो भी रहेंगे यह भी प्यूट्प में रहेंगा इतना सारा चीज आपको मिलेगा लिए लेक्जर को पर से कांटिंग नुम्रें को वीडियो लेगे अंपर सुच्छर्ण आल एलसीस का वीडियो त्रह जर्टी मौक टेस्ट और नोट्स लेंगे पीडियोट्प में ठीक है अब इसको करने के लिए पढ़ने के लिए आपके पास इंटरनेट होना अनिवारे है यानि कंपलसरी इंटरनेट होना चाहिए दूसरा बात क्या है कि यहां पर यह सारी लाइफ नहीं होती लाइफ इसलिए नहीं होता कि कोई आदमी किस टाइम को आएगा तो गैरेंटी नहीं है अब मैं ही बैंक में हो तो मैं ही राज के दस्वजा तो मैं क्या पढ़ाऊँगा इसको इसलिए तीसरा चीज क्या है कि 24 क्रोस 7 आप एक्सेस कर सकते हैं इसको कि बस इतना ही इसमें और काफी एक तक कुछ आप लिए अगर आप जे ए आई आई बी का प्रिंसिपल पढ़ें या फिर आप एकांटिंग करें इस और लीवल करें कि इसका प्राइस है बारा सुर दो अगर आप जे ए आई बी का एकांटिंग करते हैं इसका प्राइस है पंदरा सुर रुपे अगर आप जे ए आई आई बी का कॉंबो पैक करते हैं इसका मतलब हो गया ओल त्री पेपर्स आइ इसका प्राइस है तिन हजा रुप यह जाज़न कारी अप फोन भी करता हों यह जाएब कर सकते हैं इस फोन नॉमबर है पोड़ टैंक्स नाइब 6-8-5-1-2-7 दूसर नमर है 7-8-2-7-5-4-6-9-4-6 आप वेबसाइट में जाके ओनलाइन ओर प्लेस कर सकते हैं प्लेस कर सकते हैं क्या ओनलाइन ओरडर वेबसाइट है www.jaiibcaiibstudymaterial.com email id हो जाएगा siddsinha123 email.com अग्यू